नवश्कार मैं हूं सुक्रती एरोय चैटर जी और बोल्सकाई में आप सभी का स्वागत है सिंग संक्रांती दो शब्दों के मेल से बना है सिंग और संक्रांती सिंग को सिनहा या सिंग के रूप में भी लिखा जाता है जिसे सिंग के रूप में पहचानते हैं जो एक जोतिशीय राशी है जिसे सिंग द्वारा दर्शाय क्या है जब सूर्य सिंग राशी में प्रवेश करते हैं तो इस दन सूर्य संक्रांती फर्व मना जाता है सूर्य का एक राशी से दूसरी राशी में जाने की स्थिती को ही सूर्य संक्रांती या सिंग संक्रांती कहते हैं सूर्य का प्रभाव बढ़ने से रोग खत्म होने लगते हैं और आत्मविश्वास बढ़ने लगता है सिंग राशी में स्थित सिंग की पूजा विशेश पलदाई मानी गई है साल 2021 में सिंग संक्रांती 17 अगस्त को है बता दें कि सिंग संक्रांती के दिन भगवान विश्नो सूर्यदेव और भगवान नर सिंग की पूजा की जाती है मानिता है कि इसे दिन घी का सेवन करना अत्यंत लाबकारी है इससे उर्जा, तेज, यादाश्त और बुद्धी वड़ती है अब आईए जानते हैं सिंग संक्रांती पूजा का शुप मुहुर सिंगा संक्रांती पूजा करते समय ये ध्यान रखें कि आपके पास शुद्ध गाय का दूद्ध और साथ में गंगाजल जरूर हो पूजा शुरू करने से पहले फूल, कुमकुम, चावल और अन्य सामगरी अपने पास से रख लें सबसे पहले सूरदेव की मूर्ती या तस्वीर को पूरे विधि-विधान से स्थापत करें अगर तस्वीर या मूर्ति आपके पास नहीं है तो आप सूर्य देव का ध्यान भी कर सकते हैं इसके बाद पूजा में जल अर्पत करने के लिए तामबे के लोटे का इस्तमाल करें अब सूर्य देव के मंत्र ओम सूर्य देवाय नमख का 108 बार जब करते हुए सूर्य देव को जल अर्ग दें इसके बाद सूर्य देव की तस्वीर या मूर्ति पर फूल आदी अर्पत करें और उन्हें धूप दीपक दिखाएं इसके बाद आप भगवान विश्णू और नर्सिंग स्वामी की भी पूजा कर सकते हैं बता दें कि सिम्हा संक्रांती के दिन जरुरत मंद व्यक्ति अब्राम्भर को खाने पीने की चीजें जैसे दाल चावल गेहु का दान अती पलदाई है आप चाहे तो वस्त्र भी दान कर सकते हैं उमीद करती हूँ कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा वीडियो को लाइक और शेयर करें साथी चानल को सब्सक्राइब करना ना भूले